Hi everyone, welcome to the last moment tuition. So आज हम यहाँ पे क्या पढ़ने वाले हैं, टाइप्स ऑफ हीप, ठीक है। सो, हम सबसे पहले देखेंगे मैक्स हीप के बारे में। जैसे ही मैक्स हीप हो जाएगा तो आप Min हीप भी बहुत ही आसान तरीके से देख लोगे, ठीक है। सो, सबसे पहला टास्क क्या है मैक्स हीप को समझने के लिए, चाहे वो Min हीप हो चाहे मैक्स हीप हो, सबसे पहला काम क्या होने वाला है, सबसे पहला काम यही होने वाला है कि वो कंप्लीट बाइनरी ट्री होना चाहिए, ठीक है। तो हमारे पास सीबीटी वो होना ही चाहिए, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या होनी चाहिए कि पेरेंट नोड है ना, पेरेंट नोड जो होने वाली है वो हमेशा ग्रेटर होगी, तो should be greater than child node, ठीक है, ग्रेटर देन और सम टाइम अगर इक्वल आ जाए, ग्रेटर देन और equal to the child node. क्या ये बात समझ में आ रही है? यस। तो ये मैक्स हीप है, तो यहाँ पे जो पेरेंट होगी वो ग्रेटर होगी, पेरेंट नोड जो होगी वो ग्रेटर होगी। और Min हीप की अगर बात है करेंगे तो पेरेंट नोड क्या होगी, स्मॉलर होगी। क्या बात क्लियर है? क्या ये पॉइंट समझ में आ रहा है? यस, ठीक है। तो अगर आपको कोई Min हीप की डेफिनेशन लिखने को बोले तो क्या लिख दोगे? हाँ भैया लिख देंगे। सो यहीं पे नीचे लिख देते हैं साथ ही साथ कि Min हीप क्या होगा, है ना। तो पेन ले लेता हूँ मैं ब्लू, और यहाँ पे अब लिख लेते हैं कि Min हीप क्या होगा। तो Min हीप के लिए सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात वही है कि सीबीटी तो होना ही चाहिए, ठीक है, जैसे मैक्स हीप में था, ठीक है। साथ में यहाँ पे जो पेरेंट नोड है शुड बी लेसर, ठीक है, शुड बी लेसर देन और equal to the child node, ठीक है। तो Min हीप में यही है, Min हीप में क्या होगा, जो पेरेंट नोड है वो लेसर होगा, ठीक है। क्या बात क्लियर है? छोटा होगा। ये है अपना Min हीप और मैक्स हीप की डेफिनेशन, यही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। अब हम चलते हैं क्या मैक्स हीप और Min हीप को बनाने के लिए, ठीक है। तो हमें कंस्ट्रक्ट करना है, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। तो सपोज that मेरे पास इनिशियल वैल्यूज़ जो हैं वो है three, nine, two, one, four and five, ठीक है। मेरे पास ये वैल्यूज़ हैं। अब मुझे क्या करना है, मुझे क्या करना है, मुझे मैक्स हीप कंस्ट्रक्ट करना है, ठीक है। मैक्स हीप कैसे करूँगा, सबसे पहले मैं थ्री को लूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम कह ही नहीं सकते कि यार ये अपना मैक्स हीप है या Min हीप है, कुछ नहीं कह सकते क्योंकि एक सिंगल नोड है। फिर मैं नाइन डालूंगा तो मुझे लेफ्ट से ही जाना पड़ेगा क्योंकि लेफ्ट टू राइट ही हम बनाते हैं, ठीक है, लेफ्ट टू राइट ही बनाना है हमें, ठीक है। तो मैं थ्री के लेफ्ट में नाइन इंसर्ट मैंने कर दिया।
बहुत बढ़िया। अगला वैल्यू है टू। क्या ये, अभी सुनो मेरी बात, क्या ये मैक्स हीप है? नहीं, क्योंकि मैक्स हीप में क्या होता है, हम क्या कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, मैक्स हीप। हम क्या कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, मैक्स हीप, ठीक है। मैक्स हीप में क्या होता है, parent, this is parent, this is child, ठीक है। अभी यही सिनेरियो है। तो इसमें क्या होगा, पेरेंट बड़ा होगा, क्या ये बड़ा है? नहीं है, तो इन दोनों को फिर हम क्या कर देंगे, चेंज कर देंगे। तो पेरेंट अब बड़ा हो गया एंड चाइल्ड अब छोटा हो गया। मैक्स हीप यही कहता है, मैक्स हीप क्या कहता है कि parent node should be greater than और equal to the child node. तो चाइल्ड नोड से अब पेरेंट नोड बड़ी हो गई, तो ये मैक्स हीप अब बन चुका है। अब हम आगे क्या लेंगे, टू को लेंगे। तो टू अब मेरे को राइट में ही इंसर्ट करना पड़ेगा। क्या अभी भी मैक्स हीप है? यस, पेरेंट नोड अभी भी ग्रेटर है देन दी चाइल्ड नोड्स, बिल्कुल ठीक है। अब हमें इंसर्ट करना है वन, तो वन को हम कहीं पे भी इंसर्ट कर सकते हैं, लेफ्ट साइड से करेंगे, वन इंसर्ट हो गया। अब हमें दो बार देखना पड़ेगा, दो नोड्स के लिए देखना पड़ेगा। एक तो इस नोड के लिए देखना पड़ेगा, ये और ये, इनसे ग्रेटर है, यस बिल्कुल ठीक है, पेरेंट ग्रेटर है। इस नोड को भी देखना पड़ेगा क्योंकि ये अब पेरेंट बन चुका है, ये चाइल्ड नोड बन चुका है, इस नोड के लिए वो पेरेंट बन चुका है, ठीक है। तो अब जब ये पेरेंट बन चुका है तो ये भी देखना पड़ेगा क्या थ्री ग्रेटर देन वन है, यस बिल्कुल है, तो it means ये मैक्स हीप को अभी भी फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो वन हो गया। अब फोर, फोर को मैं इधर इंसर्ट कर सकता हूँ बिल्कुल, कि मेरे को लेफ्ट टू राइट करना है इंसर्ट, ठीक है। बट ये मेरी पेरेंट नोड है, ये मेरी चाइल्ड नोड है। अब ये बड़ी हो गई, चाइल्ड नोड बड़ी हो गई, चाइल्ड नोड बड़ी हो सकती है पेरेंट नोड से? नहीं, मैक्स हीप में ये कंडीशन नहीं होने वाली है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इनको चेंज करना पड़ेगा, इनको स्वैप करना पड़ेगा। सो नाइन मेरी सबसे पहले पेरेंट नोड हो जाएगी, फिर यहाँ पे हो जाएगी फोर और यहाँ पे हो जाएगी टू, ठीक है। अब फोर के एक साइड मैंने वन डाल दिया और एक साइड मैंने थ्री डाल दिया। क्या ये अब मैक्स हीप है? यस, क्योंकि इनके पेरेंट्स बड़े हैं देन इट्स चाइल्ड, बिल्कुल ठीक है। तो मैंने क्या कर दिया, फोर तक कर लिया। अब जो बच रहा है फाइव, तो मैं अब सबसे इधर लेफ्ट में डालूंगा फाइव यहीं पे ही। क्या अब मैं देखूंगा मैक्स हीप बन रहा है कि नहीं? कैसे देखूंगा? पेरेंट को देखूंगा, इन दोनों का पेरेंट बड़ा है, ठीक है, इसका पेरेंट भी इनसे बड़ा है, ये भी ठीक है, बट ये पेरेंट है, ये चाइल्ड नोड है, यहाँ पे चाइल्ड नोड बड़ी है, तो इसका मतलब इन दोनों को स्वैप करना पड़ेगा। फिर मेरे पास जो ट्री बनेगा मैक्स हीप, वो बनेगा, यहाँ पे आ जाएगा फाइव और यहाँ पे आ जाएगा टू, ठीक है, इस तरीके से बनेगा। अब आप फाइनल देखो, क्या ये सीबीटी बन चुका है? खुद ब खुद क्लियर हो जाएगा, देख के बताओ। हाँ भैया सीबीटी बन चुका है। ये नोड है, उसके लेफ्ट भरी हुई, मतलब पूरी भरी हुई है। देखो this is level one, this is level two और ये लास्ट लेवल है। लास्ट लेवल को अभी थोड़ी देर बाद देखेंगे। यहाँ तक हमें कंप्लीट देखना है, कंप्लीट भरे हुए हैं, यस, इस नोड के भी दो मैक्स हैं, ठीक है। और ये लेफ्ट टू राइट जाना चाहिए लास्ट नोड, लेफ्ट लेफ्ट इस तरीके से आगे जा रहा है, बिल्कुल ठीक है। तो it means ये एक सीबीटी बन चुका है। और जो क्वेश्चन और ये हमने स्टार्ट किया था मैक्स हीप सीखना, तो हमें पता है कि यार वो सीबीटी होता ही होता है। तो इसका मतलब है ये मेरा मैक्स हीप बन चुका है। मैक्स हीप की दोनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रहा है। दोनों प्रॉपर्टी क्या है कि पेरेंट नोड हमेशा बड़ी होंगी चाइल्ड नोड से और इक्वल भी हो सकती हैं, एंड दूसरा सीबीटी होना ही होना चाहिए, ठीक है। तो दिस इज योर पेरेंट, ये दोनों पेरेंट बड़ा है इन दोनों नोड से। फिर अगर ये पेरेंट है फोर तो वो बड़ा है इन दोनों नोड से, अगर ये पेरेंट है फाइव तो वो बड़ा है टू से। इट मीन्स ये मैक्स हीप बन चुका है। तो हमारा फाइनल आंसर अपने पास आ चुका है। अगर आप जैसे एरे के फॉर्म में क्वेश्चन स्टार्ट हुआ था, अगर उसको आप एरे के फॉर्म में लिखोगे, कैसे लिखोगे, nine then four then five then one then three and then two. So this is your max heap, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन कैसे दिया था, एरे के फॉर्म में ही दिया था, मतलब क्वेश्चन दिया था कुछ इस फॉर्म में इनिशियल, ठीक है। ये बन चुका है मैक्स हीप। अब हमें कैसे बनाना है, अब हमें बनाना है मिन हीप। तो मिन हीप बना लोगे, यस अब बना लेंगे, आसान है, बहुत आसान है। क्वेश्चन क्या इनिशियल वही सेम क्वेश्चन है, three nine two one four and five, ठीक है। सेम क्वेश्चन है three nine two one four five, ठीक है। अब मुझे क्या बनाना है, मिन हीप बनाना है, बना लेंगे यार। मिन हीप में क्या होगा, पेरेंट नोड छोटी होगी चाइल्ड नोड से और इक्वल भी हो सकती है, ठीक है। और साथ ही साथ सीबीटी तो बनेगा ही बनेगा, वो बन जाएगा लास्ट में, ठीक है, वो देख लेंगे। तो सबसे पहले थ्री, अकेली नोड मिन और मैक्स दोनों हो सकती है, तो आगे इंसर्ट करेंगे नाइन, नाइन इंसर्ट किया, नाइन के लिए थ्री पेरेंट है और पेरेंट नोड छोटी है क्योंकि हम मिन हीप कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, सो इट मीन्स ये एकदम कंप्लीट मिन हीप बन चुका है अभी तक का। फिर हम इंसर्ट करेंगे टू, क्या पेरेंट और चाइल्ड में पेरेंट छोटा है? नहीं, तो मुझे टू को पेरेंट बनाना पड़ेगा, है ना। फिर मैंने क्या किया, टू इधर कर दिया, नाइन इधर कर दिया एंड थ्री इधर कर दिया, क्योंकि मुझे पेरेंट नोड छोटी बनानी है। मिन हीप के केस में पेरेंट नोड को छोटा ही बनाना है, ठीक है। तो हमने इन दोनों को स्वैप कर दिया। क्या बात क्लियर है? यस। फिर हम डालेंगे वन, वन को इंसर्ट करेंगे, लेफ्ट टू राइट जाएंगे, तो मतलब वन इधर इंसर्ट होना चाहिए। क्या ये पेरेंट फुल्ली सेटिस्फाई कर रहा है? ये दोनों से छोटा है, बिल्कुल ठीक है। क्या ये पेरेंट अब बन चुका है, क्या ये सेटिस्फाई कर रहा है? नहीं भैया, चाइल्ड नोड छोटी हो चुकी है, तो मतलब अब मुझे पेरेंट को छोटा करने के लिए स्वैप करना ही पड़ेगा। सो मुझे टू और नाइन, मतलब वन और नाइन को शिफ्ट करना पड़ेगा, तो वन इधर आ गया, नाइन इधर आ गया एंड थ्री इधर आ गया। अब मिन हीप है, यस, पेरेंट देखो सब मिनिमम होगा, ये पेरेंट अभी भी देखो मिनिमम आ रहा है क्या, अगर ये पेरेंट है ये चाइल्ड है, ये चाइल्ड है, नहीं, मिनिमम क्या है, वन है, तो मुझे फिर से इन दोनों को स्वैप करना पड़ेगा। तो वन इधर आ गया, देन टू इधर आ गया, देन थ्री इधर आ गया, एंड देन नाइन इधर आ गया। तो हमने क्या सीखा, यहाँ पे दो स्वैपिंग हुई है, यहाँ पे सिंगल इंसर्शन एलिमेंट को इंसर्ट करते समय दो स्वैपिंग हुई है। तो ये ध्यान देना कि जब भी आप स्वैप कर रहे हो उसके बाद भी आपको चेक करना है। फिर आप चेक करोगे ये पेरेंट है तो ये चाइल्ड से छोटा है पेरेंट, ठीक है। अगर ये पेरेंट है ये चाइल्ड है तो टू अभी भी छोटा है, तो इसका मतलब है कि ये मिन हीप को सेटिस्फाई कर चुका है। अब अगला वैल्यू इंसर्ट करते हैं विच इज कॉल्ड फोर। फोर को इंसर्ट कर सकते हैं, बिल्कुल यहाँ पे कर सकते हैं, और कोई प्रॉब्लम होगी क्या? नहीं होगी, क्योंकि टू पेरेंट है और पेरेंट छोटा है, बिल्कुल ठीक है, तो हम फोर को इंसर्ट कर सकते हैं। देन लास्ट में हम फाइव को इंसर्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल हम यहाँ पे फाइव को इंसर्ट कर सकते हैं। और क्या यहाँ पे प्रॉब्लम होगी, पेरेंट अगर ये है तो चाइल्ड ये है, पेरेंट छोटा होना चाहिए तो थ्री छोटा है देन फाइव, बिल्कुल ठीक है। बाकी ऊपर में तो कोई चेंजेस होने से रहे। तो जो हमारा फाइनल, जो हमारा फाइनल मिन हीप बना है वो बना है वन, देन बन गया टू, एंड देन बन गया थ्री, साथ ही साथ इधर बन गया नाइन, इधर बन गया फोर एंड इधर बन गया फाइव। यहाँ पे सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे, क्या ये सीबीटी बना है, फिर हम चेक करेंगे क्या पेरेंट नोड छोटी है और इक्वल है चाइल्ड नोड से, तो ये दोनों कंडीशन अगर सेटिस्फाई होती है तो इट मीन्स एक तरीके का फाइनल मिन हीप हमारा तैयार हो चुका है। हमने ये सारी कंडीशन चेक कर चुके हैं ऑलरेडी, तब भी फाइनली आप चेक कर लेना। सीबीटी मतलब फर्स्ट लेवल है, सेकंड लेवल है, लास्ट लेवल है। लास्ट लेवल को थोड़ी देर के लिए इग्नोर मारो, बाकी ये इसके मैक्सिमम दो नोड्स हैं, बिल्कुल ठीक है, मतलब ये कंप्लीटली फिल्ड है यहाँ तक। लास्ट लेवल में देखो लेफ्ट टू राइट जाना चाहिए, बिल्कुल जा रहा है। अगर हमें इंसर्ट करना होगा तो नया नोड हम यहाँ इंसर्ट कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। तो इसका मतलब है सीबीटी तो प्रॉपर है। अब पेरेंट नोड का कंपैरिजन कर लेते हैं, ठीक है, पेरेंट नोड को कंपेयर कर लेते हैं, पेन का कलर ब्लैक लेते हैं। तो अगर ये पेरेंट है तो चाइल्ड, पेरेंट नोड हमेशा छोटी होनी चाहिए चाइल्ड से, और इक्वल भी हो सकती चलेगा, बिल्कुल ठीक है। तो वन छोटा है टू और थ्री से, बिल्कुल सही है। पेरेंट नोड चाइल्ड देख लो, पेरेंट नोड टू है, लेस देन नाइन है, बिल्कुल ठीक है, टू लेस देन फोर है, बिल्कुल ठीक है, तो मतलब ये कंडीशन भी ट्रू है। पेरेंट नोड ये है तो चाइल्ड नोड अगर ये बनेगी तो थ्री लेस देन फाइव है, बिल्कुल ठीक है। तो इसमें इट मीन्स कि ये दोनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रहा है और ये मेरा फाइनल मिन हीप है। अगर मेरे को इसको एरे के फॉर्म में शो करना है, जैसे क्वेश्चन में गिवन था एरे के फॉर्म में, तो मैं इसको वन कॉमा टू कॉमा थ्री कह सकता हूँ, बिल्कुल, then nine four and then five. तो इस तरीके से मैं इसका आंसर बता सकता हूँ, ठीक है। क्या बात क्लियर है? यस। और या दिस इज योर मिनी हीप, ठीक है। तो हमने आज इस लेक्चर के अंदर मिन हीप और मैक्स हीप दोनों प्रॉपर्टीज देख ली, दोनों का एक एक सवाल देख लिया, ठीक है। तो सिंपल सी प्रॉपर्टी है, मैक्स हीप हो चाहे मिन हीप हो, सीबीटी तो होना ही चाहिए, which is complete binary tree होना चाहिए। मैक्स की बात करें तो मैक्स में पेरेंट नोड ग्रेटर होना चाहिए मैक्स हीप में, है ना, और मिन हीप में पेरेंट नोड छोटा होना चाहिए, लेसर होना चाहिए। सो आई थिंक आप लोग क्लियरली इसको समझ चुके हैं। So that's it for this video.